तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास टेंथ के non hindi का, जी हाँ non hindi का must vvi subjective question answer के साथ करने वाले हैं। ये vvi subjective question है, यानी कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आप लोग के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। Non hindi यानी कि वैसे स्टूडेंट जो टेंथ क्लास में उर्दू सब्जेक्ट को लिए रहते हैं उनका ये हिंदी है, उनके हिंदी को कहते हैं non hindi या फिर अहिंदी, ठीक है। तो non hindi का जो बुक है किसलय हिंदी, उसमें टोटल तेईस चैप्टर है। तेईस चैप्टर को पूरा निचोड़ निकाल कर ये must vvi subjective question तैयार किया गया है। और अगर आप लोग इन सभी सब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड कर लेते हैं तो मैं पूरे विश्वास के साथ कह रही हूँ कि आप लोग का एक भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन फाइनल एग्जाम में छूटने वाला नहीं है। हर एक क्वेश्चन का आंसर आप लोग बिल्कुल सही सही लिख कर आएंगे। बस हर एक सब्जेक्टिव क्वेश्चन पर आप लोग का कमांड होना चाहिए। और आप लोग का कमेंट भी आ रहा था कि टेंथ क्लास के non hindi का करा दीजिए, और वैसे भी मैं आप लोग को उर्दू का भी कराऊंगी, टेंशन ना लें, हर एक सब्जेक्ट का कराया जाएगा। आप लोग जितने भी टेंथ क्लास वाले स्टूडेंट हैं वो सोच रहे होंगे कि टेंथ क्लास के लिए तो कुछ हो ही नहीं रहा है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कैमरे के पीछे ढेर सारी यहाँ पर मेहनत चल रही है और बहुत बड़ा बड़ा धमाका होने वाला है, आप लोग टेंशन ना लें। आप यूँ कह सकते हैं कि धमाका के पहले की ये शांति है। हर एक सब्जेक्ट का मतलब कंप्लीट मैराथन चलेगा। एक वीडियो में पूरा फिजिक्स कंप्लीट, एक वीडियो में पूरा केमिस्ट्री कंप्लीट, एक ही वीडियो में पूरा बायोलॉजी कंप्लीट, एक ही वीडियो में पूरा ज्योग्राफी कंप्लीट, एक ही वीडियो में पूरा हिस्ट्री कंप्लीट, एक ही वीडियो में पूरा उर्दू कंप्लीट। तो इस तरह करके हर एक एक सब्जेक्ट को आप लोगों को एक एक वीडियो में कंप्लीट करा दिया जाएगा, यानी कि हर एक सब्जेक्ट का महा मैराथन चलेगा। सोचिए कितना बेनिफिशियल है आप लोगों के लिए। अभी तक जो स्टूडेंट कुछ भी नहीं पढ़े या फिर आप लोग पढ़े भी हैं, स्टार्टिंग से आप लोग की तैयारी होते आ रही है, आप लोग तीन सौ पैंसठ दिनों में तैयारी कर रहे हैं पूरे, मतलब आप लोग स्टार्टिंग से तैयारी करते आ रहे हैं, या फिर आप लोग स्टार्टिंग से तैयारी नहीं किए हैं, आप लोग की तैयारी ज़ीरो है, कुछ भी नहीं पढ़े हैं, तो भी सभी स्टूडेंट के लिए आने वाला हर एक वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इसीलिए मैं बोल रही हूँ कि Gyapan Academy के इस प्लेटफॉर्म पर एकदम टकटकी लगा कर रखें कि कब वीडियो अपलोड हो कि हम तुरंत देख लें। तो खैर आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। टेंथ क्लास के non hindi का हम लोग आज के इस वीडियो में vvi subjective question answer के साथ कर लेते हैं। और जितना भी आंसर मैं रिटर्न दूंगी आप लोगों को, रिटर्न आंसर कराऊंगी, आप लोग ध्यान से पहले उसको पढ़िएगा, समझिएगा, और मेरे आंसर बताने से पहले तो आप लोग खुद से आंसर देने की कोशिश कीजिएगा। इससे पता चलेगा कि आप लोग की तैयारी कितनी अच्छी है, आप लोग सभी क्वेश्चन का आंसर दे पा रहे हैं कि नहीं। अगर नहीं दे पा रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं आप लोगों को आंसर तो बताऊंगी ना, तो आप लोग देख लीजिएगा ध्यान से कि हाँ आंसर किस तरह से लिखा गया है, शब्दों को पकड़ने की कोशिश कीजिएगा और आइडिया लीजिएगा, सीखिएगा कि हाँ हम भी फाइनल एग्जाम में बिल्कुल इसी तरह शब्दों को सजा कर लिखेंगे, ठीक है। आंसर लिखने का तरीका आप लोग सीखिएगा। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और हाँ, स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगी कि आप लोग वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके, सभी लोगों का भला हो। और स्टार्टिंग में ही वीडियो को लाइक कर दिया करें। चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। So now without any delay let's go to स्टार्ट। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है class tenth non Hindi must VVI subjective question, written answer आप लोगों को दिया जा रहा है। लेकिन हाँ, स्टार्टिंग में मैं आप लोग को बता देना चाहती हूँ कि वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, लेकिन आप लोग स्टार्टिंग से लेकर अंत तक बने रहिएगा और हर एक सब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर कंप्लीट कीजिएगा, ठीक है ना। थोड़ी सी वीडियो लंबी हो जाएगी, लेकिन हाँ, सारा सब्जेक्टिव क्वेश्चन हम लोग कंप्लीट करेंगे, एक भी छोड़ेंगे नहीं, ताकि आप लोग खुद फाइनल एग्जाम में एक भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन छोड़ कर ना आए, सारा का सारा एकदम सही सही बना कर आए। तो जैसा कि देख सकते हैं स्क्रीन पर सबसे पहला सवाल आ चुका है, प्रश्न नंबर वन कि चिमटा देखकर अमीना के मन में कैसा भाव जगा। मस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये भी ये क्वेश्चन जो है ना बहुत बार पूछा गया है। जवाब मैं लिख दी हूँ, चिमटा देखकर अमीना के मन में क्रोध तथा स्नेह दोनों भाव जगे। ईदगाह चैप्टर जो है ना, ईदगाह कहानी, उसी से ये क्वेश्चन उठाया गया है। और इसमें अमीना जो रहती है उसके मन में क्रोध तथा स्नेह यानी कि गुस्सा भी आता है और फिर वो क्रोध यानी कि गुस्सा जो है ना बाद में प्यार में बदल जाता है, स्नेह में बदल जाता है। तो इस वजह से आप लोग देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से लफ्ज़ों को सजा कर यहाँ पर लिखा गया है, शब्दों को सजा कर लिखा गया है कि चिमटा देखकर अमीना के मन में क्रोध तथा स्नेह दोनों भाव जगे। उसने छाती पीट कर कहा कि तू बेसमझ लड़का है, कुछ खाया पिया नहीं और लाया क्या चिमटा। लेकिन हामिद ने बताया कि दादी जब तुम रोटी बनाती थी तो तुम्हारी उंगलियां जल जाती थी, इसलिए मैंने चिमटा खरीद लिया। हामिद की यह बात सुनकर अमीना का क्रोध जो है वो स्नेह में बदल गया और आंखों से खुशी के आंसू बह गए। तो इस तरह से आप लोग देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से यहाँ पर आंसर लिख दिया गया है। आप लोगों को भी बिल्कुल इस तरह से लिखना है ताकि कॉपी चेक करने वाला आप लोगों के आंसर को पढ़कर पूरे तरीके से खुश हो जाए और फुल मार्क्स आप लोगों को दे दे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला इम्पॉर्टेंट सवाल देखते हैं क्या है। अगला सवाल है कि मेले में चिमटा खरीदने से पहले हामिद के मन में कौन-कौन से विचार आए। ये भी इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, आंसर में लिखा गया है कि मेले में चिमटा खरीदने से पहले हामिद के मन में बहुत सारे विचार आए। वह अपनी ललचाई आंखों से खिलौनों की खिलौने की दुकान की ओर देख रहा था। हामिद जब मेले में आगे बढ़ा तो मिठाई की दुकान आई। किसी ने रेवड़ी तो किसी ने गुलाब जामुन खरीदी, लेकिन हामिद के पास कुल तीन पैसे थे। बेचारा उतने पैसे में मिठाई भी नहीं खरीद सकता था। उसके मन में विचार आया कि मैं मिठाई खरीद लूँ, लेकिन कम पैसा होने के कारण वह मिठाई नहीं खरीद सका। तो इसका भी आंसर बहुत ही बेहतरीन ढंग से लिखा गया है। आप लोग बस देखें, हो सकता है कि आप लोगों को आंसर पता हो या फिर नहीं भी पता होगा तो आप लोग तो आंसर तो जान ही जा रहे हैं ना, लेकिन ये भी आप ज़रूर सीखिए, ये आइडिया लीजिए कि बिल्कुल इसी तरीके से आप लोगों को भी लफ्ज़ों को सजा कर लिखना है। ठीक है, और अंत तक आप लोग बने रहे। बहुत सारा सवाल है यहाँ पर और टोटल टेंथ क्लास के non hindi का जो बुक है ना, किसलय हिंदी, टोटल हम लोग कंप्लीट कर रहे हैं, यानी कि इस बुक के सारे चैप्टर का, यहाँ तक कि इस बुक के इस बुक का पूरा निचोड़ निकाल कर मैं आप लोगों को सब्जेक्टिव क्वेश्चन करा रही हूँ, यानी कि टोटल सब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट हो रहा है। इस वजह से वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, तो आप लोगों को अंत तक बने रहना है। ठीक है, तीसरा सवाल देखिए, कर्मवीर की पहचान क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए इसका जवाब लिखा गया है कि कर्मवीर विषम परिस्थितियों में सहज बने रहते हैं, वह भाग्यवादी नहीं कर्मवादी होते हैं, किसी भी काम को तुरंत करने का प्रयास करते हैं। अतः हम कह सकते हैं कि कर्मवीर व्यक्ति निर्भीक, देशप्रेमी, आत्मविश्वासी, परोपकारी और स्वाभिमानी होते हैं। ये हो गया आंसर। कर्मवीर चैप्टर से ये क्वेश्चन उठाया गया था। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए, ये ईदगाह चैप्टर से ही क्वेश्चन उठा है कि ईद के दिन अमीना क्यों उदास थी। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है। ईद के दिन अमीना इसलिए उदास थी क्योंकि उसके घर में खाने के लिए भोजन और सामान खाने के लिए भोजन और सामान खरीदने के लिए पैसे नहीं थे, यानी कि खाने के लिए भोजन और सामान खरीदने के लिए पैसे नहीं थे, इसलिए ईद के दिन जो है वो अमीना उदास थी। ठीक है, पूरी चैप्टर जितना भी चैप्टर है ना, हर एक चैप्टर को मैं आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ। अगर आप लोगों ने नहीं पढ़ रखा है और अगर आप लोग चाहते हैं कि अभी भी है वक्त और हम लोग कंप्लीट कर ले तो कोई दिक्कत नहीं है। लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है, लिंक पर क्लिक करेंगे प्रत्येक वीडियो आप लोगों को मिल जाएगा, आप चाहे तो पढ़ सकते हैं। लेकिन मैं आप लोगों को कहूँगी कि अब चैप्टर पढ़ने का समय नहीं है, ये जितना भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन करा रही हूँ ना, ये सारा आप लोग कर लीजिए, आप लोग आसानी से हर एक क्वेश्चन का आंसर फाइनल एग्जाम में देकर आ सकते हैं, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि हामिद मिठाई या खिलौने के बदले चिमटा का चयन करता है क्यों? तो हामिद मिठाइयाँ खिलौने के बदले चिमटा इसलिए पसंद करता है क्योंकि जब उसकी दादी रोटी बनाती थी तो तवे पर रोटी उलटने के कारण उनका हाथ जल जाया करता था। इस वजह से हामिद जो है मिठाई या खिलौना खरीदने के बदले चिमटा खरीदता है, यानी कि चिमटा का चयन करता है। Next question on the screen है कि मेला जाने से पहले हामिद दादी से क्या कहता है? बहुत ही सिंपल सवाल है। मेला जाने से पहले हामिद दादी से कहता है कि तुम डरना नहीं अम्मा, मैं सबसे पहले मेले में से वापस लौटूंगा, तुम बिल्कुल न डरना। बहुत ही मतलब वाकई में ये ज़बरदस्त कहानी है, पूरी कहानी एकदम ज़बरदस्त तरीके से मैं आप लोगों को पढ़ाई भी हूँ और खैर आप लोगों को पता भी होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, बाल गोविंद भगत गृहस्थ थे फिर भी उन्हें साधु क्यों कहा जाता था? ये भी इम्पोर्टेंट सवाल है। वैसे तो सारा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, एक भी क्वेश्चन आप लोगों को छोड़ना नहीं है। और जो इसमें भी बता दे रही हूँ कि इंपॉर्टेंट है उसको तो अभी के अभी तुरंत ही याद कर लेना है। बाल गोविंद भगत गृहस्थ थे फिर भी उन्हें साधु क्यों कहा जाता था? उत्तर में यानी कि आंसर में देखिए लिखा हुआ है, बाल गोविंद भगत बेटा पतोह वाले गृहस्थ थे, फिर भी उन्हें साधु इसलिए कहा जाता था क्योंकि उनका आचरण साधु जैसा था। ठीक है, क्योंकि उनका आचरण साधु जैसा था इसलिए उन्हें साधु कहा जाता था। साधु आडंबरों या अनुष्ठानों के पालन निर्वाह से नहीं होता। यदि कोई जटाजूट बढ़ा ले तो वह साधु नहीं हो सकता। वस्तुतः साधु वह है जो आचरण में शुद्धता रखता है। बाल गोविंद भगत की दिनचर्या, कर्तव्यनिष्ठता और आत्मज्ञान ने उन्हें साधु बना दिया था। हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि बाल गोविंद भगत ने अपने बेटे की मृत्यु पर अपनी भावनाएं किस तरह व्यक्त की। मतलब कि बाल गोविंद भगत के बेटे की जब मृत्यु हो गई, मौत हो गई, तो फिर उस वक्त बाल गोविंद भगत किस तरह अपनी भावनाओं को व्यक्त किए, यानी कि उनकी फीलिंग्स कैसी थी उस वक्त, वो क्या मतलब वो अंदर से क्या महसूस कर रहे थे, ये आप लोगों को बताना है। तो देखिए आंसर में लिखा गया है, बाल गोविंद भगत अपने बेटे की मृत्यु पर विलाप नहीं करते दिखे, बल्कि शव के पास बैठकर मग्न होकर कबीर के भक्ति गीत गा रहे थे। आप लोग चैप्टर तो पढ़े हैं, पढ़ाई हूँ मैं आप लोगों को, बाल गोविंद भगत चैप्टर का नाम है। और इसमें बाल गोविंद भगत अपने बेटे की मृत्यु पर रो नहीं रहे थे, बल्कि जो उनके बेटे का शव था यानी कि मृत शरीर, वहाँ पर बैठकर मग्न होकर कबीर की भक्ति गीत गा रहे थे। उनकी भावना का यह चरण उत्कर्ष था। वो अपने पतोह से कहते थे कि यह रोने का नहीं, उत्सव मनाने का समय है, क्योंकि एक आत्मा अपने परमात्मा से मिल गया। उनकी भावना थी कि मृत्यु के बाद आत्मा परमात्मा से मिल जाता है, जो आनंददायक बात है। इस भावना को वे संगीत से तथा पतोही को, पतोह को यानी कि उनका, उनकी जो पतोह थी, अपने पतोह को यथार्थता का ज्ञान देकर व्यक्त कर रहे थे। ये हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अगला सवाल यहाँ पर पूछा जा रहा है कि धर्म का मर्म आचरण में है, अनुष्ठान में नहीं, स्पष्ट कीजिए। ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है। जवाब देखिए, इस कथन के माध्यम से लेखक ने यह स्पष्ट करने का प्रयास किया है कि धर्म पालन आडंबरों या अनुष्ठानों के निर्वाह में नहीं, बल्कि आचरण की पवित्रता और शुद्धता में होता है। जब कोई व्यक्ति अपने सिद्धांत के अनुरूप आचरण करता है, जब कथनी और करनी एक जैसी होती है तथा जो अपना दिनचर्या और निर्णय मनुष्यता के अनुरूप करता है, वह जीवन मूल्य को सही रूप में जान लेता है। धर्म का मर्म यही होता है। अतः जीवन के आदर्श को जीवन में उतारना और आचरण करना ही धर्म का मर्म है। हो गया आंसर। बिल्कुल इसी तरह तरीके से आप लोग आंसर लिख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल। अगला क्वेश्चन है कि बाल गोविंद भगत कबीर को साहब मानते थे, इसके क्या-क्या कारण हो सकते हैं? तो बाल गोविंद भगत जो है ना, वो कबीर पंथी थे। वे कबीर के पद से अधिक प्रभावित थे। भगत जी आडंबर से दूर रहकर मानव सेवा में विश्वास रखते थे। कबीर के आदर्श को बाल गोविंद भगत मानते थे, इसलिए वे कबीर को ही अपना साहब मानते थे। कितना आसान तरीके से यहाँ पर लिख दिया गया है आंसर। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल। हाँ, क्वेश्चन नंबर नंबरिंग में आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा, नंबरिंग अलग अलग है। यहाँ पर एक नंबर है और उसके बाद से यहाँ पर ग्यारह नंबर है। इस वजह से क्योंकि मैं जो इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है ना वो मैं उठाई हूँ, इस वजह से नंबरिंग अलग अलग दिखाई दे रहा होगा आप लोगों को। ये सारे important must VVI subjective question है, ये ध्यान में रखिएगा। और इसी वजह से आप लोगों को स्किप नहीं करना है, वीडियो को लगातार देखते रहना है और हर एक पॉइंट को समझना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि चुनौती बच्चे को परिपक्व बना देती है, इस युक्ति की व्याख्या कीजिए।
तो देखिए आंसर लिखा गया है। क्वेश्चन पूछने का मतलब आप क्वेश्चन क्या पूछा गया आप लोग को समझ में आ गया होगा। चुनौती बच्चे को परिपक्व यानी कि वयस्क बना देती है, बड़ों की तरह सोचने पर मजबूर कर देती है। इस युक्ति की आप लोग को व्याख्या करना है। आंसर में देखिए लिखा गया है, प्रस्तुत संदर्भ के माध्यम से कहानीकार ने यह सिद्ध करने का प्रयास किया है कि गरीबी के कारण एक छोटा बालक किस प्रकार वृद्धोचित विवेक का परिचय देता है। हामिद के पास अन्य बच्चों की अपेक्षा कम पैसे हैं और उसे सामान भी खरीदना है। कम पैसों में सभी बच्चों से अच्छा सामान खरीदना उसके लिए एक चुनौती है। देख सकते हैं ये चुनौती है और चुनौती की वजह से वो बच्चा जो है ना कैसे बड़ों की तरह सोच देता है, यानी कि चुनौती बच्चों को परिपक्व बना देती है, यही दिखाया गया है यहाँ पर। तो ये चुनौती है किसके लिए? हामिद के लिए। यह चुनौती हामिद को वयस्क की तरह परिपक्व मति वाला बना देता है, जिस कारण वह अधिक मजबूत, अधिक उपयोगी चिमटा ही खरीदता है। तो इस वजह से हम कह सकते हैं कि चुनौती जो है ना बच्चों को परिपक्व बना देती है, बच्चों को बड़ों की तरह सोचने पर मजबूर कर देती है, जिस तरह हामिद के साथ हुआ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, हुंडरू का जलप्रपात के आधार पर समझाइए कि किसी यात्रा वृत्तांत को रोचक बनाने के लिए किन किन बातों पर ध्यान देना चाहिए। आंसर में लिखा हुआ है, प्रस्तुत पाठ हुंडरू का जलप्रपात यात्रा वृत्तांत है। किसी भी यात्रा वृत्तांत को रोचक बनाने के लिए प्राकृतिक सौंदर्य के साथ साथ वहाँ के सांस्कृतिक, सामाजिक, आर्थिक स्थिति का वर्णन भी अनिवार्य है, जैसा कि हुंडरू का जलप्रपात शीर्षक पाठ में लेखक ने वर्णन किया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अपने राज्य के किसी, एक मिनट, जी हाँ, अपने राज्य के किसी दो जलप्रपात का नाम लिखिए। यहाँ पर लिख दिया गया है, राजगीर में गर्म जल का प्रपात है तथा नवादा जिले के ककोलत में ठंडा जल का प्रपात है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जैसे हुंडरू का झरना है वैसा उसका मार्ग, इस कथन की व्याख्या कीजिए। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आंसर में लिखा गया है कि हुंडरू का झरना रांची से 27 मील की दूरी पर अवस्थित है। हुंडरू का झरना अत्यंत आकर्षक, मनमोहक और आनंददायक है। उसी प्रकार हुंडरू जाने का मार्ग भी आकर्षक, मनमोहक और आनंददायक है। मार्ग में बीहड़ जंगल जिसमें हिंसक जीवों की आवाज़ के साथ साथ विविध पक्षियों का कलरव मनमोहक लगता है। हरे भरे खेतों की हरियाली रास्ते का आनंद और भी बढ़ा देता है। हुंडरू के जलप्रपात से उत्पन्न धवल झाग मन के सारे विकारों को दूर कर देता है। और इस तरह हम कह सकते हैं कि जैसे जैसा हुंडरू का झरना है वैसा उसका मार्ग है, यानी कि जितना सुंदर हुंडरू का झरना है उतना ही सुंदर उसका मार्ग, यानी कि हुंडरू तक पहुंचने वाला रास्ता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, हुंडरू का झरना कैसे बना? आंसर में लिख देना है, स्वर्ण रेखा नदी पहाड़ को पार करने के लिए पहाड़ पर चढ़ती है। वहाँ पानी की कई धाराएं एक होकर पहाड़ से नीचे गिरती है, वही झरना बनता है। यह यह है हुंडरू का झरना जो दो सौ तिरालीस फीट ऊपर से गिरती है। झरना की प्रबल धारा जहाँ गिरती है वहाँ का पानी सतरंगा इंद्रधनुष सा प्रतीत होता है। तो ये हो गया आंसर। स्वर्ण रेखा नदी पहाड़ को पार करने के लिए पहाड़ पर चढ़ती है और वहाँ पानी की कई धाराएं एक होकर पहाड़ से नीचे गिरती है और यही जो झरना बनता है, इसी झरना का नाम क्या है? हुंडरू का जलप्रपात, जो कि दो सौ तिरालीस फीट ऊपर से नीचे गिरता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानू के विदा होने पर सिरचन ने क्या कहा? तो मानू घर से विदा होकर रेलवे स्टेशन जा पहुंची थी। वह रेल के डब्बे पर भी जा बैठी। उसके हृदय में सिरचन के प्रति क्रोध आ रहा था, क्योंकि सिरचन जो है ना उसका सारा सामान नहीं बनाया था, गुस्सा होकर भाग गया था सिरचन। इस वजह से मानू जो है उसको क्रोध आ रहा था। जब गाड़ी खुलने खुलने पर थी कि अचानक सिरचन कपड़े का एक गट्ठर पीठ पर लादे दौड़ा हुआ आया। उसने पुकार कर दरवाज़ा खुलवाया, मानू को देखा और उसे अति सुंदर चीक, शीतल पाटी और एक जोड़ी आसनी दी। उन सब उन सबों की बनावट विचित्र थी। वैसी वस्तु सिरचन के द्वारा पहले कभी नहीं बनाई गई थी। मानू बहुत खुश हुई। सिरचन के भार से दब गई। उसके स्नेह भार से दबी मानू फूट फूट कर रोने लगी। तो इस तरह आप कह सकते हैं कि ये जो मानू है, मानू के विदा होने पर सिरचन ने ये सारी चीज़ें दी थी। शीतल पाटी, एक जोड़ी आसनी, ये सब कुछ जो है ना मानू के विदा होने पर सिरचन ने दिया था। अगला सवाल यहाँ पर है कि सिरचन को पान का बीड़ा किसने दिया था? तो सिरचन को पान का बीड़ा मानू दीदी ने ही दिया था। मानू ने सिरचन को खुश रखने के लिए पान का बीड़ा दिया था। ये बहुत आसान सवाल है। पूरी कहानी अगर आप लोग जानते हैं, चैप्टर पढ़ें, तो ये हर एक सवाल आप लोगों के लिए एकदम आसान लग रहा होगा, एकदम हलवा लग रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, काम के बदले थोड़ा सा अनाज या चंद रुपया देकर क्या किसी मजदूर के मजदूरी का मूल्य चुकाया जा सकता है? इस संबंध में अपना मत व्यक्त कीजिए। तो काम के बदले थोड़ा सा अनाज या चंद रुपए देकर किसी मजदूर से मजदूरी नहीं कराई जा सकती, क्योंकि कोई भी व्यक्ति मजदूरी इसलिए करता है कि वह अपनी आवश्यकता की पूर्ति कर सके। यदि मजदूर को उचित मजदूरी नहीं मिलती है तो वह अपने कर्तव्य के प्रति उदास हो जाता है। मजदूरी मजदूर का श्रम फल होता है, इसलिए मजदूर को उचित मजदूरी देकर ही काम कराना चाहिए और उचित मजदूरी देकर काम कराना ही उचित है। ठीक है, तो इस तरह हम कह सकते हैं कि काम के बदले थोड़ा सा अनाज या चंद रुपया देकर किसी भी मजदूर की मजदूरी नहीं चुकाई जा सकती है। वो जितना मेहनत कर रहा है उसके हिसाब से उसको फल मिलना चाहिए, उतना ही उसको मजदूरी मिलना चाहिए, नहीं तो वो व्यक्ति उदास हो जाता है अपने कर्तव्य के प्रति और उतने अच्छे तरीके से काम नहीं करता है। अगला सवाल, गांव के किसान सिरचन को क्या समझते थे? ये भी इम्पोर्टेंट सवाल है। तो देखिए आंसर में लिखा गया है कि गांव के किसान सिरचन को कामचोर बेकार ही नहीं बल्कि बेकार आदमी, धीरे धीरे काम करने वाला, नाप तौल कर काम करने वाला, मुफ्त में मजदूरी करने वाला समझते थे। अपने आलस्य के कारण वह काम पर तब पहुंचता था जब दूसरे मजदूर खेत पहुंचकर एक तिहाई काम कर चुके होते थे। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि गांव के किसान जो थे वो सिरचन को कामचोर ही नहीं, बेकार ही नहीं बल्कि बेकार समझते थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगला सवाल कि गांव के लोग मजदूरी के लिए सिरचन को क्यों नहीं बुलाते? तो सिरचन को गांव के लोग मजदूरी के लिए इसलिए नहीं बुलाते क्योंकि गांव के लोग सिरचन को कामचोर, बेकार का आदमी, धीरे धीरे काम करने वाला, नाप तौल कर काम करने वाला, मुफ्त में मजदूरी लेने वाला समझते थे। इस वजह से गांव के लोग मजदूरी के लिए सिरचन को नहीं बुलाया करते थे। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि सिरचन किस प्रकार की कारीगरी करता था या फिर कारीगरी करता है? तो सिरचन मोती घास और पटेर की रंगीन शीतलपाटी, बांस की तिलियों की झिलमिलाती चीख, सतरंगे डोर के मोढ़े, भूसी चुन्नी रखे रखने के लिए मूंज की रस्सी के बने बड़े बड़े जाले तथा कुश की आसनी वगैरह बनाता था। तो ये जो कारीगरी थी वो सिरचन के द्वारा होती थी। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, सिरचन को लोग चटोर क्यों समझते थे? ये भी इम्पोर्टेंट सवाल है। सिरचन पैसे से अधिक स्नेह को पसंद करता था। जी हाँ, सिरचन जो है ना पैसे से अधिक स्नेह को पसंद करता था। उसे तरी बघारी हुई तरकारी, दही की कढ़ी, दूध आदि से बहुत दिलचस्पी थी। उसे घी के खखोरन के साथ चूड़ा बहुत पसंद था। जहाँ उसे खाने को अच्छी चीज़ें मिलती वहाँ वह दिल खोल कर काम करता था। जहाँ उसे खाने पीने में कोताही होती वहाँ अधूरा काम छोड़कर चला जाता। इसीलिए सिरचन को लोग चटोर समझते थे। ठीक है, तो ये हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, अस्त्र और शस्त्र में अंतर को स्पष्ट करें। बहुत ही आसान सवाल है। अस्त्र वह हथियार है जो हाथ में लेकर चलाया जाता है, जैसे कि तलवार, गदा, फलसा इत्यादि। और शस्त्र वह हथियार है जिसको फेंक कर चलाया जाता है, जैसे कि तीर, भाला, बम इत्यादि। ये सभी क्या कहलाएंगे? शस्त्र कहलाएंगे। और जो हाथ में लेकर चलाए जाते हैं वो अस्त्र कहलाते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, पद्मा के ललकारने पर भी अशोक ने युद्ध करना स्वीकार क्यों नहीं किया? ये भी बहुत ही अच्छा कहानी है, आप लोग ऑलरेडी मैं पढ़ा चुकी हूँ और I hope आप लोग पढ़े भी होंगे। पद्मा जब ललकारती है तो अशोक ने युद्ध करना स्वीकार नहीं किया, ऐसा क्यों होता है? तो देखिए आंसर में लिखा गया है, पद्मा के ललकारने पर भी अशोक ने युद्ध करना स्वीकार इसलिए नहीं किया क्योंकि पद्मा स्त्रियों की सेना लेकर युद्ध के लिए ललकार रही थी और स्त्रियों से युद्ध करना शास्त्र विरुद्ध है, यानी कि शास्त्र में नहीं लिखा हुआ है। अशोक स्त्रियों पर हाथ उठाना पाप मानते थे। यदि वह पद्मा के साथ युद्ध करते तो उनकी वीरता कलंकित होती और भारतीय आदर्श का अपमान होता, महान अपमान होता। तो इस वजह से जो है पद्मा के ललकारने पर भी जो अशोक हैं वो युद्ध करना स्वीकार नहीं किए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, पद्मा को अशोक से बदला लेने का अच्छा अवसर था, तब भी उसने अशोक को जीवित क्यों छोड़ दिया?
तो देखिए आंसर में लिखा गया है, ये भी बहुत आसान सवाल है। देखिए अगर आप लोग चैप्टर पढ़े होंगे तो ये सारा क्वेश्चन आप लोगों के लिए एकदम हलवा लग रहा होगा, आसान लग रहा होगा। निहत्थे पर वार करना शास्त्र विरुद्ध है। अशोक ने स्त्रियों पर शस्त्र न उठाने का निश्चय कर अपनी तलवार फेंक दी और सैनिकों को भी तलवार फेंक देने का आदेश दिया। फलतः सभी निहत्थे हो चुके थे। अशोक और उनके सैनिकों को निहत्था देखकर उन पर हथियार उठाना अनुचित मानकर पद्मा, पद्मा ने भी उनसे बदला लेने का अवसर पाकर भी पद्मा ने अशोक को जीवित छोड़ दिया, अपने पिता की हत्या का बदला नहीं लिया। ठीक है ना, बोलती है पद्मा की, क्या बोलती है अशोक से? अशोक से कहती है जाइए महाराज, तो हम भी निहत्थों पर वार नहीं करते हैं। ठीक है, क्योंकि अशोक जो है ना अपना सारा तलवार और अपने सैनिकों से भी बोल दिए थे तलवार फेंक देने के लिए, निहत्थे हो गए थे। तो इस वजह से पद्मा देखती है कि निहत्थे हो गए हैं तो कहती है कि जाइए महाराज, हम भी निहत्थों पर वार नहीं करते, हम भी आप पर वार नहीं करेंगे और आपसे युद्ध नहीं करेंगे। तो इस तरह अच्छा अवसर था पद्मा को अपने पिता की मृत्यु का बदला लेने का, फिर भी वो नहीं लेती है बदला। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए, वकील साहब सुखी क्यों नहीं है? ईर्ष्या तू न गई मेरे मन से चैप्टर का नाम है और उसी चैप्टर से सवाल ये उठाया गया और बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है ये। वकील साहब सुखी क्यों नहीं थे? तो वकील साहब इसलिए सुखी नहीं है क्योंकि उन्हें अपने आप की सुख सुविधा से संतुष्टि नहीं है, वे अपने पड़ोसी के वैभव की वृद्धि से परेशान हैं। और देख सकते हैं आप लोग, जिसके अंदर इस तरह की भावना आ जाए, समझिए कि ईर्ष्या धीरे धीरे अपना घर बना रही है। ईर्ष्या में तो सबसे पहले इंसान को, इंसान के पास जो होता है उससे वो सुख नहीं उठाता है, उससे उसे सुख नहीं होता है, बल्कि जो दूसरों के पास होता है ना उससे देखकर वो दुखी होता है। ठीक है, इसी को कहते हैं कि ईर्ष्या का शुरुआत हो गया है। वे इस चिंता में भुने जा रहे हैं कि बीमा एजेंट के मोटर, उसकी मासिक आय यानी कि मंथली इनकम जो है और उसकी तड़क भड़क भी उन्हीं की हुई होती तो वे अपने को सुखी महसूस करते। इसी अभाव पूर्ति की चिंता के कारण वकील साहब सुखी नहीं है, यानी कि उनके अंदर ईर्ष्या धीरे धीरे घर बना रही है। ठीक है, तो इस तरह से आप आसानी से आंसर लिख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, ईर्ष्या को अनोखा वरदान क्यों कहा गया है, ये भी इम्पोर्टेंट सवाल है। ईर्ष्या को अनोखा वरदान इसलिए कहा गया है क्योंकि जिस मनुष्य के हृदय में ईर्ष्या का विकास हो जाता है वह उन चीज़ों से आनंद नहीं उठाता जो उसके पास मौजूद है, बल्कि उन वस्तुओं से दुख उठाता है जो दूसरों के पास है। यही अभाव उसके दिल पर दंश मारने लगते हैं। फलतः अपनी उन्नति के लिए उद्यम छोड़कर वह दूसरों को हानि पहुंचाना अपना कर्तव्य मान लेता है और वह भगवान द्वारा प्राप्त सुख के आनंद से वंचित हो जाता है। और इसी वजह से ईर्ष्या को अनोखा वरदान कहा गया है। ठीक है, तो कभी भी ईर्ष्या नहीं करना चाहिए। लेकिन हाँ, ईर्ष्या देखिए हर इंसान के अंतर्गत होता है। ईर्ष्या दो तरीके से किया जाता है, एक पॉजिटिव वे में, एक निगेटिव वे में। अगर आप निगेटिव वे में ईर्ष्या करते हैं तो दूसरों को हानि पहुंचाएंगे, यहाँ तक कि दूसरों को डराने धमकाने और उसको कष्ट पहुंचाने पर भी उतर जाएंगे। लेकिन अगर आप ईर्ष्या पॉजिटिव वे में करते हैं, जिसे कहते हैं हम लोग क्या, आप कंपटीशन की भावना से। अगर आप लोग पॉजिटिव वे में ईर्ष्या करते हैं, यानी कि कंपटीशन की भावना से ईर्ष्या करते हैं, तो आप उन्नति करने लगते हैं, धीरे धीरे विकास करने लगते हैं, क्योंकि आप दूसरों से कंपटीशन करते हैं, इससे दूसरे किसी को हानि नहीं पहुंचता है। आगे बढ़ते हैं, ईर्ष्या की बेटी किसे और क्यों कहा गया है? तो ईर्ष्या की बेटी निंदा को कहा गया है, जिसके आसपास ईर्ष्या होती है वही दूसरों की निंदा करता है। बिल्कुल सही बात है। ईर्ष्या की बेटी का नाम क्या है? निंदा। यानी कि जिसके अंदर अगर ईर्ष्या होगी ना, वो निंदा करेगा, यानी कि बुराई करेगा। जिससे वो ईर्ष्या कर रहा है उसकी समाज में कान, दूसरों समाज के लोगों के अंदर कान भरेगा कि ये वो है, ये है, मतलब उसके बारे में गलत सही कुछ भी बोलता फिरेगा और ढेर सारी बुराइयां करेगा, यानी कि समाज के लोगों को उस व्यक्ति के खिलाफ भड़काएगा। ठीक है, ईर्ष्यालु व्यक्ति सोचता है कि अमुक व्यक्ति यदि आम लोगों की नज़र से गिर जाए तो उसका स्थान हमें प्राप्त हो जाएगा, और इस वजह से वो व्यक्ति जो है जाकर निंदा करता है लोगों की, लेकिन वह भूल जाता है कि दूसरों को गिराने की कोशिश में उसका अपना ही पतन होता है, उसके भीतर के सद्गुणों का ह्रास होने लगता है, फलतः निंदा करने वाले लोग औरों की नज़र से गिर जाते हैं। ठीक है, तो जो देखिए यहाँ पर एक सीख हमें भी मिलती है कि जो व्यक्ति दूसरों की बुराई करता है ना, कान भरता है, उसे उसी तरह छोड़ देना चाहिए, क्योंकि उसका काम ही हो जाएगा कान भरने वाला, यानी कि बुराई करने वाला काम, मतलब वो दिन भर दूसरों की बुराई करने में ही लगा रहेगा, जिसकी वजह से उसके खुद के काम नहीं होंगे और उसका खुद का ही पतन हो जाएगा। ठीक है, वो करते रहे, कितना भी बुराई करे, आप अपना काम कीजिए, ये होता है सोच। ठीक है ना, तो इससे आप लोगों को ये सीख लेनी चाहिए कि आपके बारे में कोई कितना भी बुराई कर रहा हो करने दो, आप अपना काम पर ध्यान दीजिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। विक्रमशिला कहाँ अवस्थित है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विक्रमशिला भागलपुर जिला, जो प्राचीन अंग महाजनपद नाम से लोकप्रिय था, कि कहलगांव थाना अंतर्गत पतरघट्टा के एक छोटे से गांव अंतीचक में है। इसकी स्थापना आठवीं सदी के मध्य में पालवंशी राजा धर्मपाल के संरक्षण में हुई थी। इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखिएगा। विक्रमशिला ये जो विश्वविद्यालय है, इसकी स्थापना कब हुई थी? आठवीं सदी में, और किस राजा, राजा का नाम था धर्मपाल। ठीक है, ये हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, विक्रमशिला के पाठ्यक्रम में क्या-क्या शामिल था? यहाँ के पाठ्यक्रम में तंत्र विधा के अलावा व्याकरण, न्याय, सृष्टि विज्ञान, शब्द विधा, शल्य विधा, शिल्पा विधा, चिकित्सा विधा, सांख्य, वैशेषिक, अध्यात्म विधा, विज्ञान एवं चमत्कार शामिल थे। ये सारे जो है ना पाठ्यक्रम विक्रमशिला में मौजूद थे, यानी कि ये सारे सब्जेक्ट को पढ़ाया जाता था। आगे बढ़ते हैं, तंत्र विधा के बारे में आप क्या जानते हैं? तंत्र विधा वह विधा है जिसमें चमत्कार एवं भूत प्रेत संबंधी ज्ञान के बारे में बताया जाता है। इसमें कुछ ऐसी प्रक्रियाएं हैं जिनके माध्यम से लोग सिद्धि प्राप्त करते हैं। इसमें बलि के साथ साथ युग की प्रधानता होती है। काली इसका आराध्य होती है। ठीक है, ये हो गया आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विक्रमशिला नामकरण के संदर्भ में प्रचलित जनश्रुति क्या है, यानी कि विक्रमशिला नाम क्यों रखा गया?
विक्रमशिला विश्वविद्यालय का नाम विक्रमशिला ही क्यों रखा गया? तो देखिए, विक्रमशिला नामकरण के संदर्भ में प्रचलित जनश्रुति है कि वहाँ के आचार्यों के विक्रमपूर्ण आचरण तथा उनकी अखंडशील संपन्नता के कारण इसे विक्रमशिला नाम से संबोधित किया गया। साथ ही यह भी मान्यता है कि विक्रम नामक यक्ष को दमित कर उस स्थान पर विहार बनाने के कारण इसका नाम विक्रमशिला रखा गया था। जी हाँ, विक्रम नामक एक यक्ष था, आप यूँ कह सकते हैं राक्षस, उसको दमित किया गया था और उसी स्थान पर उसका विहार बनाया गया था। तो इस कारण जो है ना विक्रमशिला विश्वविद्यालय का नाम विक्रमशिला रखा गया। Next question on the screen देखिए, सत्य के प्रयोग पुस्तक के रचयिता कौन है? और विजुअली बात है, दीदी की डायरी नाम के चैप्टर से इस क्वेश्चन उठाया गया है। सत्य के प्रयोग जो है ना इस पुस्तक की, पुस्तक के जो रचयिता है वो है महात्मा गांधी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, संजू कैसी लड़की थी, उसे किस चीज़ का शौक था? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और देखिए इसके आंसर में क्या लिखा गया है, गुलाब के फूल सी नन्ही संजू आठवीं कक्षा में पढ़ती है, जो स्वभाव से हंसमुख, पढ़ने में सयानी तथा कहानी, कविता, कॉमिक्स आदि पढ़ने की शौकीन है। उसे चटपटी पुस्तक पढ़ने का शौक तथा चुटकुले सुनाने एवं हंसने हंसाने का भी शौक है। हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं, संजू को डायरी लिखने की प्रेरणा किससे मिली? तो संजू को डायरी लिखने की प्रेरणा गांधी साहित्य में संकलित बापू के सत्य के प्रयोग से मिली। बापू ने इन प्रयोग को अपनी डायरी में लिखा था। माता पिता एवं दीदी ने भी डायरी लिखने के लिए उसे उत्साहित किया और इस तरह जो है ना संजू डायरी लिखने के लिए तैयार हो गई। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, निराला को दीनबंधु क्यों कहा गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। देखिए जवाब में लिखा गया है, निराला ने जीवन भर दीन दुखियों की सेवा की। जहाँ कहीं भी उन्हें दिन दुखी मिल जाते वे पूरी आत्मीयता से उनकी सहायता करते थे। वे गरीबों के सच्चे मित्र थे। दीनबंधु ईश्वर को कहा जाता है। दीनों की चिंता करने वाला भी उसी दीनबंधु के समान हो जाता है। जो रहीम दिन ही लखै दीनबंधु सम होए। इसलिए निराला को दीनबंधु कहा गया, क्योंकि निराला जी जो थे ना वो दिन दुखियों की, दिन भर दिन दुखियों की मदद किया करते थे। ठीक है, इस वजह से उनको क्या कहा गया, दीनबंधु कहा गया। तो इस तरह से आप लोग आंसर लिख सकते हैं आसानी से, इसमें ज़्यादा कोई मुश्किल काम नहीं है। अगर आप लोगों को आंसर पता है तो शब्दों को सजाकर आसानी से लिख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए, खेमा कसारा के होटल पर काम क्यों करता था? तो खेमा कसारा के होटल पर काम इसलिए करता था क्योंकि उसके पिता ने अपने गरीबी के कारण अपने बेटे खेमा को बेच दिया था। खेमा अपने भाइयों में सबसे छोटा था, जो आठ नौ वर्ष की आयु में रोजगार की पहली पायदान पर चढ़ गया। तात्पर्य कि गरीबों के कारण गरीबी के कारण खेमा कसारा के होटल में काम करता था। हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि खेमा द्वारा चप्पल की मांग करने पर कसारा ने क्या जवाब दिया? तो खेमा द्वारा चप्पल की मांग करने पर कसारा ने जवाब दिया कि अपना काम करो, नहीं तो चप्पल सिर पर मिलेगी।
खाने को दाने नहीं थे, इसलिए तुम्हारे पिता ने तुम तुम्हें मेरे हाथों बेच दिया और अब तुम्हारे पैर जलते हैं, इसलिए चप्पल चाहिए, अर्थात तुम्हें चप्पल नहीं मिलेगी। ये जवाब मिला था कसारा के तरफ से। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, अपने पैरों पर पानी गिराने से खेमा को तसल्ली क्यों मिलती थी? गर्मी का महीना था, धूप तेज हो गई थी, उसे नंगे पैर इधर उधर चाय पहुंचाने तथा गिलास लाने के लिए जाना पड़ता था। गर्म सड़क पर चलने के कारण उसके पैर जलते थे, अतः जलन से शांति पाने के लिए वह पैरों पर पानी गिरा देता था। देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से यहाँ पर आंसर लिखा गया है। आप लोगों को भी बिल्कुल इसी तरीके से लफ्ज़ों को सजाकर, शब्दों को सजाकर आंसर लिखना है, जिसे पढ़कर कॉपी चेक करने वाला एकदम खुश होकर आप लोगों को फुल मार्क्स दे दे। ठीक है ना। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो रही है, लेकिन आप लोग अंत तक बने रहिएगा, क्योंकि सारा सब्जेक्टिव क्वेश्चन हम लोग कंप्लीट कर रहे हैं। और अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक तो बनता है, फटाफट लाइक कर दे और अंत तक बने रहें और हर एक सब्जेक्टिव क्वेश्चन को कंप्लीट करें। देखिए अगला सवाल आ चुका है, किन परिस्थितियों में खेमा के पिता ने उसे बेच दिया था? तो खेमा के पिता की आर्थिक स्थिति अति दयनीय थी। वह अपने बच्चों का भरण पोषण करने में असमर्थ था। वह किसी तरह जीवन गुजार रहा था। गरीबी के कारण वह शक्तिहीन हो गया था। आमदनी के अन्य स्रोत न होने के कारण खेमा के पिता ने क्या किया था, उसे इसलिए बेच दिया ताकि उसे पैसों से अपना भरण पोषण हो सके और बच्चों के दायित्वों के भार से मुक्त हो सके। तो हो गया आंसर। किस लिए बेच दिया था खेमा के पिता ने खेमा को? क्योंकि आर्थिक स्थिति नहीं थी, खाने पीने के लिए पैसे नहीं थे, इस वजह से अपने बेटे को ही बेच दिया था कसारा के होटल में। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, कर्पूरी ठाकुर को कौन सा काम करने में आनंद मिलता था? तो कर्पूरी ठाकुर को दौड़ने, तैरने तथा ग्रामीण गीतों के गायन में विशेष आनंद मिलता था। देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से लफ्ज़ों को सजाकर यहाँ पर आंसर लिखा गया है। कर्पूरी ठाकुर को चरवाही करने, डफली बजाने तथा पीड़ितों की सेवा करने में विशेष आनंद आता था एवं उन्हें पढ़ने में भी आनंद आता था। हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं, मैट्रिक के बाद उच्च शिक्षा के लिए कर्पूरी ठाकुर को कहाँ और किस प्रकार जाना पड़ा था? तो मैट्रिक परीक्षा के बाद कर्पूरी ठाकुर ठाकुर ने उच्च शिक्षा के लिए दरभंगा के चंद्रधारी मिथिला कॉलेज में अपना नामांकन कराया। आर्थिक स्थिति खराब होने के कारण घर से ही घुटने तक धोती पहने, कंधे पर गमछा रखे, बिना जूता चप्पल के नंगे पाँव पैदल चलकर मुक्तापुर स्टेशन पहुंचते थे और वहीं से रेलगाड़ी पकड़कर दरभंगा पहुंचते थे और दिन भर कॉलेज में पढ़कर संध्या समय पर घर वापस लौटते। इस प्रकार नित्य 50 से 60 किलोमीटर की यात्रा करके 200 वर्षों तक वो पढ़ाई जारी रखे थे। हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए, कर्पूरी ठाकुर परिजनों को प्रतीक्षा करने के लिए क्यों कहते हैं? आंसर में लिखा गया है कि कर्पूरी ठाकुर अपने परिजनों को परीक्षा प्रतीक्षा करने के लिए इसलिए कहते हैं क्योंकि भारत माता क्योंकि भारत माता परतंत्रता की पीड़ा से कराह रही हैं। इस स्थिति में पढ़ाई करते हुए आज़ादी की लड़ाई लड़ना संभव नहीं है। देशवासियों को सम्मानजनक तथा सुविधा संपन्न स्वाधीन जीवन यापन करने के लिए मातृभूमि की आज़ादी प्राप्त करना आवश्यक है। इसलिए जब तक देश स्वतंत्र नहीं हो जाता तब तक मेरे परिजनों को भी प्रतीक्षा करनी पड़ेगी। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद ही मेरी पढ़ाई शुरू होगी। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए, लेखक बीमार कैसे पड़ा था और कैसे अच्छा हुआ, आप लोगों को बताना है। आंसर में देखिए लिखा गया है कि एक दिन लेखक भूख नहीं भूख नहीं रहते। एक मिनट रुक जाइए, यहाँ पर थोड़ी सी गलत टाइपिंग हो गई है। एक दिन भी लेखक जो है ना भूखे नहीं रहते, अपनी पत्नी के आग्रह पर बारह पूरियाँ और आधा पाव मलाई और छह रसगुल्ले खा लेते हैं। इतना खाकर लेखक रात में सो गया। रात के तीन बजे उसके पेट में दर्द हो गया और वह बीमार हो गया। लाख दवा कराने के बाद भी उसका रोग जड़ से खत्म नहीं हुआ, यानी कि जड़ से ठीक नहीं हुआ। अंत में स्त्री के कहने पर ठिकाने से भोजन किया, आराम किया और उसके सभी रोग दूर हो गए। तो इस तरह पूरी कहानी, चिकित्सा का चक्कर चैप्टर का नाम है और पूरी कहानी तो आप लोगों को बताया ही गया है कैसे लेखक खा पी लेते हैं। बारह पूरियाँ खाते हैं, आधा पाव मलाई खाते हैं और छः रसगुल्ला खा लेते हैं, जिसकी वजह से उनको तीन बजे रात को पेट में दर्द होता है और उसके बाद से इनकी बीमारी स्टार्ट हो जाती है। और मतलब कितना दिखा लेते हैं, लाख दवा कराने के बावजूद भी इनका ये बीमारी ठीक नहीं होता है। और आखिर में इनकी पत्नी डांट कर बोलती है कि चुपचाप रहिए, ज़्यादा कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ तक कि मतलब कि ऐसे बात आ गया रहता है कि इस पर किसी भूत प्रेत का छाया आ गया है, साया आ गया है, इस तरह की बात हो जाती है। लेकिन लास्ट में उनकी जो पत्नी है वो डांट कर कहती है कि कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है और कहीं दिखाने की ज़रूरत नहीं है, आराम से आप ठीक से भोजन कीजिए और समय पर सोइए, सब कुछ ठीक हो जाएगा। तो भोजन वो ठिकाने से करते थे और थोड़ा सा आराम किए और लास्ट में उनका बीमारी दूर हो गया। लेखक को बीमार पड़ने की इच्छा क्यों हुई? लेखक को बीमार पड़ने की इच्छा इसलिए हुई कि स्वादिष्ट बिस्कुट खाने को मिलेंगे, पत्नी सिर में तेल डालकर सेवा करेगी तथा मिलने के लिए आने वाले का तांता लगा रहेगा। इसलिए उन्हें एक दिन कुछ ज़्यादा जलपान कर लिया, जिसकी वजह से उनकी तबीयत खराब हुई और ऐसी तबीयत खराब हुई ना कि ठीक ही नहीं हो रही थी। अपने देश में चिकित्सा की कितनी पद्धतियाँ प्रचलित हैं, उनमें किन किन पद्धतियों से लेखक ने अपनी चिकित्सा कराई? तो देखिए, अपने देश में प्रचलित प्रचलित मुख्य चिकित्सा पद्धतियाँ हैं एलोपैथी, आयुर्वेदिक, होम्योपैथी, यूनानी, प्राकृतिक चिकित्सा पद्धति, झाड़ फूक और चीनी चिकित्सा पद्धति। इनमें से लेखक ने एलोपैथी, आयुर्वेदिक और यूनानी चिकित्सा पद्धतियों पद्धतियों से अपना इलाज करवाया। अभी झाड़ फूक पर जाने ही वाले थे कि उनकी पत्नी रोक दी।
आगे बढ़ते हैं। तू जिंदा है तो कविता हमें किस प्रकार की प्रेरणा देती है? फर्स्ट चैप्टर है ये टेंथ क्लास के non hindi के बुक का, जो किसलय हिंदी है उसका फर्स्ट चैप्टर से ये सवाल उठा गया है, उठाया गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि तू जिंदा है तो कविता में, कविता जो है ना हमें किस प्रकार की मोटिवेशन देती है, किस प्रकार की प्रेरणा देती है। तो तू जिंदा है तो कविता हमारे गहरे जीवन राग और उत्साह को प्रकट करती है। इस जीवन राग में अतीत के दुखमयी पलों को भूलकर आशा और जीत की नई दुनिया का स्वागत करने की प्रेरणा दी गई है। तू जिंदा है तो जिंदगी की जीत में यकीन कर, अगर कहीं है स्वर्ग तो उतार ला जमीन पर। इस कविता से हमें यही प्रेरणा मिलता है कि हमें अपने जीवन में जो दुखमयी पल है, जो कि अतीत में बीत चुके हैं, यानी कि जो पास्ट में जो भी हमारे साथ हुआ है, हमारे ज़िंदगी में जो भी दुखमयी पल बीत चुके हैं, उनको हमें भूल जाना चाहिए और आशा और जीत की नई किरण लेकर हमें ज़िंदगी को बिताना चाहिए और आने वाली ज़िंदगी को, नई दुनिया का स्वागत करना चाहिए। ठीक है, ये हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, कर्मवीर की पहचान क्या है? ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। जवाब में देखिए लिखा गया है कि कर्मवीर विषम परिस्थितियों में भी सहज बने रहते हैं। वे भाग्यवादी नहीं बल्कि कर्मवादी होते हैं। वे हर काम तुरंत करने का प्रयास करते हैं, किसी भी काम को कल पर छोड़ना उनकी आदत नहीं होती। वे अपनी दृढ़ता से विपरीत वातावरण को अनुकूल बना लेते हैं। उनका सिद्धांत करो या मरो होता है। जब कोई काम वे आरंभ करते हैं तो पूरा करने के बाद ही वे दम लेते थे। ऐसे व्यक्ति, ऐसे व्यक्ति युग पुरुष होते हैं जो समय की धारा को अपने अनुकूल मोड़ लेते हैं। वे सदा अपने पराक्रम पर भरोसा करते हैं। उनका समय ऐसे कार्य में व्यतीत होता है जिससे सबका कल्याण होता है। अतः हम कह सकते हैं कि कर्मवीर निर्भीक, देशप्रेमी, स्वावलंबी, आत्मविश्वासी, परोपकारी, सहज, सरल और स्वाभिमानी होते हैं। हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं। कनक शब्द का प्रयोग किन किन अर्थों में किया गया है? तो कनक शब्द का प्रयोग दो अर्थों में किया गया है। कनक शब्द का प्रयोग धतूरा तथा सोना के अर्थों में किया गया है। ये हो गया आंसर। बहुत ही आसान सवाल था ये। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, गुड़ नाम से ज़्यादा बड़ा होता है कैसे? सब देखिए आंसर में लिखा गया है गुड़ नाम से ज़्यादा बड़ा होता है। इसका तात्पर्य है कि व्यक्ति को अपने कर्म के आधार पर मान अपमान मिलता है। जिस व्यक्ति का काम जितना लोक कल्याणकारी होता है उसे उतना ही अधिक आदर की दृष्टि से देखा जाता है, चाहे वह नीच जाति का ही क्यों ना हो। उच्च जाति के होने पर भी यदि वह बुरा कर्म करता है तो दुनिया उसे नीच दृष्टि से देखती है। जैसे धतूरे को भी कनक कहा जाता है, लेकिन उससे गहना नहीं बना बन सकता। गहना बनाने के काम में सोना ही आता है, धतूरा नहीं। उसी प्रकार यदि नीच जाति के किसी व्यक्ति का कर्म अच्छा है तो लोग उसे सम्मानित करेंगे, न कि उच्च जाति के पतित व्यक्ति को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, आपको यदि अल्लाह ईश्वर से, अल्लाह या ईश्वर से कुछ मांगने की ज़रूरत हो तो आप क्या मांगेंगे? ज़रा सोचिए। यहाँ पर आप लोग खुद से भी आंसर दे सकते हैं। आप लोग अपने आप से सवाल कीजिए कि अगर आपको अल्लाह या फिर ईश्वर से कुछ मांगने की ज़रूरत हो तो आप क्या मांगेंगे?
आप अपने हिसाब से आंसर दे सकते हैं, लेकिन देखिए यहाँ पर आंसर में क्या लिखा गया है। आंसर में लिखा गया है कि यदि मुझे अल्लाह या ईश्वर से कुछ मांगने की ज़रूरत होगी तो मैं ईश्वर से एक सच्चा मानव बनने की अभिलाषा प्रकट करूँगा, क्योंकि सच्चा मानव ईमानदार, सत्यवादी, कर्मठ, आचारवान, स्नेही, त्यागी, परोपकारी, देशप्रेमी, स्वाभिमानी तथा दूसरों के सुख दुख में हाथ बटाने वाला होता है। किंतु जिसमें यह गुण नहीं होते वे स्वार्थी, ईर्ष्यालु, कुमार्गी, अभिमानी, झूठा आदि होते हैं। इसलिए मैं एक सच्चा मानव बनने की प्रार्थना ईश्वर से करूंगा ताकि जीवन धारण का उद्देश्य सफल हो सके। नेक्स्ट क्वेश्चन, बच्चे की दुआ कविता में संसार को बेहतर बनाने की कामना मुखर हुई है, उन कामनाओं को अपने शब्दों में लिखिए। तो कविता में एक नेक इंसान में जो गुण होता है उन्हीं उन्हीं गुणों की प्राप्ति की कामना की गई है बच्चों की दुआ नाम की कविता में। मतलब एक नेक इंसान में जो गुण होता है उन गुणों की प्राप्ति की कामना बच्चों की दुआ नाम के कविता में की गई है। जैसे देशवासियों को देश प्रेमी, त्यागी, स्वाभिमानी, कर्मनिष्ठ, सहिष्णु, पराक्रमी तथा आत्मनिर्भर होना आवश्यक होता है। इसलिए कवि चाहता है कि संसार के सभी लोग एक स्वस्थ मानव बने ताकि एक नए समाज की स्थापना हो सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मोको शब्द किसके लिए प्रयोग किया गया है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मोको शब्द का प्रयोग परमपिता परमेश्वर अर्थात ब्रह्मरूप ईश्वर के लिए किया गया है। कर्मवीर, सॉरी कर्मवीर मैं पढ़ रही हूँ, कबीर है। कबीर किस प्रकार के कवि थे? तो कबीर जो है भक्ति काल के अप्रतिम भक्त कवि थे। उन्होंने अपने रचना के माध्यम से भक्ति के नाम पर व्याप्त बाह्य आडंबरों एवं व्यर्थ अनुष्ठानों पर करारा प्रहार किया है। पाठ में शामिल पदों में उनका यह रूप मुखर हो उठा है। हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन फटाफट देखते हैं। सगुण भक्ति धारा और निर्गुण भक्ति धारा के आधार पर कबीर को आप किस श्रेणी में रखेंगे? तर्कपूर्ण उत्तर दीजिए। कबीरदास निर्गुण भक्ति धारा के कवि थे क्योंकि उन्हें ईश्वर को मानव हृदय में ही रहने वाला बताया है। उन्होंने यानी कि कबीरदास जो हैं उन्होंने ईश्वर को मानव हृदय में ही रहने वाला बताया गया है, बताया है। उनके अनुसार मंदिर, मस्जिद या कैलाश आदि तीर्थ स्थान में साकार रूप स्थित देवताओं की मूर्ति में ईश्वर नहीं रहते हैं। यानी कि कबीरदास के अनुसार ईश्वर जो है वो किसी मंदिर, मस्जिद या फिर कैलाश या फिर किसी भी स्थान पर देखने को नहीं मिलेंगे। कहीं पर भी ढूंढो आपको ईश्वर कहीं नहीं मिलने वाले हैं। ईश्वर तो आपके अंदर है। यानी कि ईश्वर को मानव हृदय में ही रहने वाला बताए हैं कौन? कबीरदास। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पीपल किस प्रकार की कविता है, लिखें। आंसर में लिखा गया है, देखिए, प्रस्तुत कविता गोपाल सिंह नेपाली द्वारा लिखित छायावादी कविता है। यह कविता प्रकृति के विविध रूपों से हमारा आत्मीय परिचय कराती है। यानी कि ये कविता में ज़्यादातर प्राकृतिक का चर्चा किया गया है, यानी कि प्रकृति के बारे में बताया गया है। कविता के केंद्र में प्राचीन पीपल वृक्ष हैं जो अनेक बदलाव का साक्षी है। पीपल वृक्ष के समक्ष विभिन्न प्रकार के पेड़, झरने, नदी, चिड़िया, ऋतुएं, दिवस चक्र सक्रिय हैं। यह कविता अनेक दृष्टियों से उल्लेखनीय है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, पीपल का पेड़ हमारे लिए किस प्रकार उपयोगी है? तो पीपल का पेड़ हमारे लिए सदैव सदैव उपयोगी है। यह हमें शीतल छाया प्रदान करती है। यह पेड़ शी यह पेड़ पशु पक्षियों की आश्रय स्थली है। पीपल का पेड़ प्राणियों के लिए प्राणवायु यानी कि ऑक्सीजन छोड़ता है तथा हमारे द्वारा छोड़ा गया दूषित वायु को ग्रहण करता है। दूसरी बात यह है कि धार्मिक दृष्टि से भी यह पेड़ महत्वपूर्ण है। पीपल पेड़ की छाल एवं फल का उपयोग औषधि बनाने में भी किया जाता है, इसलिए ये महत्वपूर्ण, ये जो पेड़ है ये महत्वपूर्ण एवं उपयोगी दोनों हैं। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि पीपल का पेड़ जो है ना हमारे लिए काफ़ी उपयोगी है, बहुत, मतलब ये महत्वपूर्ण भी है और उपयोगी भी है। अगला सवाल देखिए, मस्ट इंपॉर्टेंट है और मैं फास्ट ही करा रही हूँ, लेकिन क्वेश्चन यहाँ पर ज़्यादा है क्योंकि टोटल बुक को हम आज के इस वीडियो में कंप्लीट कर रहे हैं, इस वजह से ज़्यादा क्वेश्चन भी है और टोटल बुक भी कंप्लीट हो जाने वाला है। कैसा वातावरण मिलने पर बुलबुल पंछी बोलने लगती है? तो जब वर्षा ऋतु आती है तब शीतल पवन बहने लगता है, तो उसका स्पर्श पाकर पीपल के पत्ते हिलने लगते हैं। पत्ते की रगड़ पानी पड़ने से सरर मरर की मधुर आवाज़ निकलने लगती है। ऐसे मनोरम वातावरण में बुलबुल व्यग्र होकर अपनी मधुर तान छेड़ने लगती है तथा बुलबुल का गाना भी सुनाई पड़ने लगता है। और इस तरह हम कह सकते हैं कि इस तरह का वातावरण मिलने पर बुलबुल पक्षी जो है ना वो बोलने लगती है, गाने लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वन्य प्रांत के सौंदर्य का वर्णन कीजिए। यानी कि वन्य का जो प्रांत होता है जहाँ पर पेड़ पौधे जंगल पाए जाते हैं, उसके सौंदर्य का वर्णन करना है आप लोगों को, उसकी सुंदरता का वर्णन करना है। तो देखिए, वन्य प्रांत का सौंदर्य दर्शनीय होता है। विविध प्रकार के पेड़, लताएं, झरना, झील और नदियों से बना प्रांत की शोभा मनोरम होती है। चिड़ियों का कलरव, मोर का नाचना, हंस की क्रीड़ा, ये सभी जंगल की शोभा को बढ़ाते रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, खुशबू रचने वाले हाथ कैसी परिस्थितियों में रह रहे हैं? खुशबू रचने वाले हाथ अति दयनीय परिस्थिति में रह रहे हैं। इनके निवास के चारों ओर कूड़े करकट के ढेर जमा है। शहर के गंदे जल निकलने वाला नाला इन्हीं के घर के पास में बहता है। फलतः वंचित लोगों के मोहल्ले का वातावरण अति दूषित है। कूड़े कचड़े से निकलने वाली दुर्गंध से मोहल्ले के निवासियों का जीना दुर्भर हो रहा है। कवि खेद प्रकट करते हुए कहता है कि जिन हाथों से दूसरों को स्वच्छ वातावरण में रहने का अवसर मिलता है, वे हाथ स्वयं गंदे वातावरण में जीवन बिताने को मजबूर है। यह कितनी बड़ी विडंबना है। ठीक है, तो इस तरह आप लोग लिख सकते हैं कि खुशबू रचने वाले हाथ जो है ना कैसी परिस्थितियों में रह रहे हैं। जो खुशबू रचते हैं यानी कि जिनसे अगरबत्तियाँ, जो खुशबूदार चीज़ें होती हैं, वो जिस हाथ से ये सारी खुशबूदार चीज़ बनती है वो हाथ किस तरह की परिस्थितियों और किस तरह के वातावरण में रहता है, ये बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, खुशबू रचते हैं हाथ से क्या तात्पर्य है? खुशबू रचते हैं हाथ से तात्पर्य है कि खुशबूदार विविध प्रकार की अगरबत्तियाँ बनाने वाले लोग तात्पर्य यह है कि एक से अधिक, एक से अद्भुत, रुक जाएं यहाँ पर, रुके रुके, देखिए मैं आप लोगों को बता रही हूँ, लिखा गया है खुशबू रचते हैं हाथ से तात्पर्य है कि खुशबूदार विविध प्रकार की अगरबत्तियाँ बनाने वाले लोग एक से एक अद्भुत वस्तु इन्हीं हाथ, इन्हीं के हाथों के श्रम की ही then है। अतः व्यक्ति का भाग्य या सुख इन्हीं हाथों के श्रम पर आश्रित होता है। हर काम श्रमिक के सहयोग से ही संपन्न होता है। श्रम पर ही सारी सफलता निर्भर करती है। इसलिए कवि का कहना है, कवि को कहना पड़ा कि खुशबू रचते हैं हाथ, जो कटु सत्य है। यानी कि यहाँ पर बताया जा रहा है कि खुशबू रचते हाथ, इसका मतलब, इसका तात्पर्य ये है कि वो हाथ जो खुशबू को रचते हैं, यानी कि अलग-अलग प्रकार की जो अगरबत्तियाँ खुशबू के सामान जो बनते हैं वो उन गरीबों के हाथों से बनाए जाते हैं जो कि बहुत ही विचित्र वातावरण में रहते हैं। यानी कि मतलब वैसे हाथ जो कि एक गांव में रहते हैं और गांव में आप जानते हैं उतनी सुख सुविधा नहीं होती, कूड़े कड़कट नदी नाले वहीं से निकलते हैं और गंदी वातावरण में यही हाथ रहते हैं और इतने ये श्रम करते हैं और यही श्रम का जो फल होता है हमें खुशबू के तौर पर मिलता है। यानी कि खुशबूदार अगर अगरबत्तियाँ जितनी भी खुशबूदार चीज़ें होती हैं वो हमको मिलती है, लेकिन ये हाथ जो है वो इतने गंदे वातावरण में रहते हैं। तो श्रम पर ही सारी सफलता निर्भर करती है। यानी कि ये जो गरीब लोग हैं इनके यही मेहनत करते हैं, इन्हीं का श्रम होता है जिसकी वजह से दुनिया सफलता की ओर बढ़ रही है। और इसीलिए कवि को कहना पड़ा कि खुशबू रचते हैं हाथ, यानी कि यही हाथ जो गंदी वातावरण में रहते हैं वही हाथ आज खुशबू रच रहे हैं और इन्हीं के कारण देश जो है ना सफलता की ओर बढ़ रहा है। आगे बढ़ते हैं, उभरी नसों वाले हाथ का क्या अर्थ है? तो उभरी नसों वाले हाथ से तात्पर्य है कि दीनता की चक्की में पिसने के कारण जिनका शरीर दुर्बल हो गया है। उभरी हुई नसें इस बात को सिद्ध करती हैं कि उसने सुख सुविधा के साधन जुटाने में कठिन परिश्रम किया है। वैसे तो मैं आप लोगों को चैप्टर पढ़ाई हूँ और बताई भी हूँ उभरी नसों वाले हाथ का अर्थ क्या होता है। जो लोग ज़्यादा मेहनत किए हैं उनके हाथ के नस जो है ना उभर जाते हैं। इससे साफ जाहिर होता है, इससे साफ सिद्ध होता है कि उसने सुख सुविधा के साधन जुटाने के लिए, यानी कि सुख सुविधा प्राप्त करने के लिए, पैसे कमाने के लिए, अपने परिवार को चलाने के लिए कठिन परिश्रम किया है, काफ़ी मेहनत किया है। आगे बढ़ते हैं, पीपल के पत्ते से नए नए हाथ का क्या अर्थ है? तो पीपल के पत्ते से नए नए हाथ से कवि का तात्पर्य उन कोमल हाथों से है जो सृष्टि श्रृंगार के उद्देश्य से श्रम करते हैं। उनका विश्वास है कि श्रम बल पर ही सुखमय जीवन का आनंद लिया आनंद लिया गया है। यानी कि पीपल के पत्ते से नए नए हाथ का अर्थ बताया गया है कि वो छोटे छोटे हाथ, मतलब बच्चों के हाथ यहाँ पर बताया जा रहा है। पीपल के पत्ते से नए नए हाथ का अर्थ क्या है? बच्चे, बच्चों के हाथ जो कि वो भी मेहनत कर रहे हैं, वो भी श्रम कर रहे हैं और ये खुशबूदार अगरबत्तियाँ बना रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि झांसी की रानी कविता के आधार पर कालपी युद्ध का वर्णन अपने शब्दों में कीजिए। जवाब में लिखा गया है कि झांसी के मैदान में विजय प्राप्त कर रानी लक्ष्मी कालपी के मैदान में युद्ध करने चल पड़ी। झांसी से सौ मील दूर होने के कारण उनका घोड़ा थक चुका था, वह घोड़ा गिरकर मर गया। अब रानी लक्ष्मीबाई ने नया घोड़ा लेकर युद्ध आरंभ कर दिया। इस युद्ध में भी अंग्रेजों को हार का मुख देखना पड़ा। यह हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, ये बूढ़े भारत में भी आई फिर से नई जवानी थी, उपयुक्त पंक्ति में भारत को बूढ़ा क्यों कहा गया है? जवाब में देखिए लिखा गया है कि उपयुक्त पंक्ति में भारत को बूढ़ा इसलिए कहा गया है क्योंकि भारत का इतिहास प्राचीन है, बहुत पुराना है, इस वजह से। नेक्स्ट क्वेश्चन कि लक्ष्मी भाई लक्ष्मीबाई का बचपन किस प्रकार के खेलों में बीता? तो लक्ष्मीबाई का बचपन प्रायः शिकार खेलने में, नकली युद्ध करने में, व्यूह रचने में, व्यूह तोड़ने में, सेना को घेरने, सेना से घिर जाने पर उससे निकलना, दुर्ग तोड़ना आदि प्रिय खेलों को खेला करती थी रानी लक्ष्मीबाई, और इस तरह के खेलों में ही लक्ष्मीबाई का बचपन बीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला सवाल कि सुदामा की दिन दशा देखकर श्री कृष्ण किस प्रकार भाव विह्वल हो गए? सुदामा चरित चैप्टर से ये क्वेश्चन उठाया गया है और यहाँ पर आंसर देखिए, सुदामा की दिन दशा देखकर श्री कृष्ण विह्वल हो गए और इतना विह्वल हुए कि रोने लगे। जब श्री कृष्ण का पैर धोने लगे और पैर में बिवाइया तथा चुभे हुए कांटे देखे तो देखकर इतना द्रवित हो उठे कि परात का पानी छुए बिना अपने अश्रु से ही उनका पैर जो है ना वो धुल गया, यानी कि उनके अश्रु से ही वो अपन अपने अश्रु से ही उनके पैर धो डाले। उन्होंने मित्र की ऐसी दयनीय दशा पर उनसे, यहाँ पर आगे नहीं लिखा गया है, उनसे पूछा भी था, लेकिन मतलब आप यूँ कह सकते हैं कि आप लोगों को बस यहाँ पर ये सवाल पूछा गया है ना कि सुदामा की दिन दशा देखकर श्री कृष्ण किस प्रकार भाव विह्वल हो गए, तो इस तरह भाव विह्वल हुए कि वो मतलब सुदामा की दिन दशा को देखकर रोने लगे और इतना रोए कि परात का पानी छुए बिना ही उनके आंसू इतने बह गए ना कि अश्रु जल से ही सुदामा के पैर धुल गए। बस इससे आगे लिखने की ज़रूरत भी नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, सुदामा को कृष्ण के पास जाने में संकोच क्यों हो रहा था? तो सुदामा को कृष्ण के पास जाने में संकोच इसलिए हो रहा था कि कृष्ण को भेंट में देने के लिए उनके पास कुछ भी नहीं था। कुछ भी तो उपहार लेकर जाना होगा ना श्री कृष्ण के पास, लेकिन सुदामा के पास तो थे नहीं, इस वजह से वो संकोच कर रहे थे कि मुझे जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए, और फिर जाऊं भी तो कैसे जाऊं। पत्नी द्वारा दी गई पोटली को सुदामा बगल में छिपाए क्यों थे? तो आंसर में देखिए लिखा गया है, पत्नी द्वारा दी गई पोटली को सुदामा बगल में इसलिए छिपाए थे कि लोगों के समक्ष ऐसी तुच्छ वस्तु देने में उन्हें संकोच हो रहा था, इस वजह से पत्नी द्वारा दी गई वो जो पोटली थी वो अपने काख में छुपा रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, द्वारपाल ने श्री कृष्ण से सुदामा के रूप स्वरूप का जो वर्णन किया उसको अपने शब्दों में लिखिए। जवाब में लिखा गया है कि सुदामा एक दुर्बल ब्राह्मण है, उनके सिर पर टोपी नहीं है, शरीर पर कुर्ता भी नहीं है, उनकी धोती और पगड़ी फटी हुई है, उनके पैर में जूते भी नहीं हैं। द्वारिका के सुंदर भवन देखकर वे बड़े चकित हैं।
आंसर ये हो गया। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल, जब कृष्ण ने सुदामा को खाली हाथ विदा किया तो वे क्या सोचते हुए घर वापस लौटे? सुदामा खाली हाथ लौटे थे तो क्या सोचते हुए लौटे? देखिए जवाब में लिखा गया है, जब सुदामा खाली हाथ लौटे तो रास्ते में मन ही मन श्री कृष्ण का मिलना जुलना तथा आदर सत्कार की बातें सोच सोच कर ही कुछ नहीं समझ पाते थे। श्री कृष्ण से श्री कृष्ण ने विदा करते समय उन्हें कुछ नहीं दिया। उन्होंने अफसोस किया कि न मैंने उनसे कुछ मांगा और न उन्होंने मुझे कुछ दिया, इसलिए मैं आता भी नहीं था। मेरी पत्नी ने भी मेरी पत्नी ने ही बहुत हट हट करके यहाँ भेजा था। जब मैं जाकर अपनी स्त्री को व्यंग कर कहूँगा कि श्री कृष्ण ने बहुत सा धन संपत्ति दिया है, उसे संभाल कर रखो, यही सोचते सोचते वो अपने गांव के समीप पहुँच गए। आगे बढ़ते हैं फटाफट। अगला सवाल है कि दानी दान करता है तो गुमान करता है, पर युग युग से न जाने कितना पानी या पहाड़ दान दान कर चुका है, पर इसको कोई अभिमान नहीं है। ये पंक्ति दे दिया गया है, ये लाइन आप यूँ कह सकते हैं, और इससे रिलेटेड यहाँ पर क्वेश्चन पूछे गए हैं। पहला सवाल क्या पूछा गया है, प्रस्तुत पंक्ति जो है ना किस पाठ से ली गई है, यानी कि जो पंक्ति है ये लाइन किस पाठ से लिया गया है, और उसके बाद से इसके लेखक कौन है, और कौन दान करता है तो गुमान करता है, और पहाड़ क्या दान करता है। ये चारों क्वेश्चन का आंसर देखिए यहाँ पर लिखा गया है कि प्रस्तुत पंक्ति हुंडरू का जलप्रपात शीर्षक पाठ से ली गई है, और इस पाठ के जो लेखक हैं वो कामता प्रसाद सिंह काम है। और कौन दान करता है तो गुमान करता है, तो पहाड़ जो है ना वो पानी दान करता है तो गुमान करता है, और पहाड़ निस्वार्थ सबों के लिए पानी दान करता है। ये हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन भी यहाँ पर पंक्ति में ही दिया गया है कि हम जो उनकी निंदा का जवाब न देकर चुप्पी साधे रहते हैं, इसे भी वे हमारा अहंकार समझते हैं। खुशी तो उन्हें तभी हो सकती है जब हम उनके धरातल पर उतरकर उनके छोटेपन के भागीदार बन जाए। ये पंक्ति दिया गया है और इससे यहाँ पर चार सवाल पूछे गए हैं। देखिए चारों सवाल क्या है। पहला सवाल की प्रस्तुत पंक्ति किस पाठ से ली गई है, तो प्रस्तुत पंक्ति जो है ना ये ईर्ष्या तू ना गई मेरे मन शीर्षक पाठ से ली गई है। और इसके लेखक कौन है, तो रामधारी सिंह दिनकर हैं। और इसमें लेखक ने किस प्रकार की व्यक्ति की प्रवृत्ति के बारे में बताया गया है, तो देखिए यहाँ पर देखिए लिखा गया है कि इसमें लेखक ने निम्न विचार वाले व्यक्ति की प्रवृत्ति के बारे में बताया है। और आखिरी सवाल कि इस पंक्ति की व्याख्या कीजिए, यानी कि इस पंक्ति के जरिए क्या बताया गया है लोगों को। तो देखिए यहाँ पर व्याख्या किया गया है कि लेखक का मानना है कि हर कोई अपनी नज़र से दूसरों को आंकता है, इसलिए जो हीन विचार के होते हैं वह दूसरों की गंभीरता को उनका अहंकार मानते हैं, क्योंकि उनकी अपनी प्रवृत्ति दूसरों की शिकायत करनी होती है, जबकि उच्च विचार के व्यक्ति दूसरों की निंदा करके अपनी आदत बिगाड़ना नहीं चाहते, क्योंकि इससे उनका सम्मान घटेगा, चरित्र दूषित तथा व्यक्तित्व प्रभावित होगा। इसलिए वे किसी की बातों पर ध्यान न देकर चुप रहना ही बेहतर समझते हैं। लेकिन निम्न विचार वालों का उद्देश्य होता है कि अच्छे लोग भी मेरी तरह ही आचरण करें। हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल देखिए फटाफट अगला सवाल है कि दो खुराक पीते पीते आपका दर्द वैसे ही गायब हो जाएगा जैसे हिंदुस्तान से सोना गायब हो रहा है। तो ये पंक्ति है, इससे यहाँ पर चार सवाल पूछे गए हैं कि प्रस्तुत पंक्ति किस पाठ से ली गई है और इसके लेखक कौन है, यह कहानी किस प्रकार की कहानी है और इस इस वाक्य का भाव स्पष्ट कीजिए। तो देखिए, प्रस्तुत पंक्ति जो है ना, ये चिकित्सा का चक्कर शीर्षक पाठ से ली गई है और इसके लेखक बेढब बनारसी जी हैं और यह एक व्यंग्य प्रधान कहानी है। और इसका अर्थ देखिए लिखा गया है, इस पंक्ति का अर्थ यहाँ पर लिख दिया गया है कि जैसे हिंदुस्तान में धीरे धीरे सोने की कमी हो रही है, उसी प्रकार धीरे धीरे आपका दर्द जाता रहेगा। एक दिन ऐसा होगा कि भारत में न सोना रहेगा और ना आपके पेट में दर्द। तो ये हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए। पर्वतों को काटकर सड़कें बना देते हैं वे, सैकड़ों मरुभूमि में नदियां बहा देते हैं वे, गर्भ में जलराशि के बेड़ा चला देते हैं वे, जंगलों में भी महामंगल रचा देते हैं वे, भेद नवतल का उन्होंने है बहुत बतला दिया है, उन्हें है उन्होंने ही निकाली तार की सारी क्रिया। तो ये पंक्ति है और इससे भी चार सवाल हैं। देखिए, पहला सवाल कि प्रस्तुत पंक्ति जो है ना, ये किस कविता से उद्धृत है, यानी कि किस कविता से लिया गया है? तो ये कर्मवीर शीर्षक कविता से लिया गया है और इसके रचनाकार कौन है? रचनाकार हैं अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। और इस कवि ने, इसमें कवि ने किसकी विशेषता के संबंध में बताया है? तो इसमें कवि ने पुरुषार्थी व्यक्ति की विशेषता के संबंध में बताया है। आखिरी सवाल कि इन पंक्ति के भाव को लिखें, यानी कि इसका अर्थ बताना है आप लोगों को। तो कवि के कहने का भाव है कि सारे विकास मानव के दृढ़ निश्चय का ही प्रतिफल है। जब हम पूर्ण निष्ठा तथा विवेक से काम आरंभ करते हैं तो सफलता मिल ही जाती है। आज का वैज्ञानिक चमत्कार पुरुषार्थ के बल पर ही संभव हुआ है, इसलिए हमें सदा पुरुषार्थी कर्मवीर बनने का प्रयास करना चाहिए ताकि शरीर धारण करना सफल हो सके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जप माला छापे तिलक सरे न एको कामू, मन काचे नाचे वृथा साचे राचे नामू। ये भी एक पंक्ति है और इससे भी चार सवाल। प्रस्तुत पंक्ति किस कविता से ली गई है? तो प्रस्तुत पंक्ति जो है ना, ये ली गई है सतसई से संकलित बिहारी के दोहे कविता से ली गई है, ठीक है। और इसके रचनाकार ऑब्वियसली बात है बिहारी होंगे, तो इसके रचनाकार कवि बिहारी लाल हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें कवि ने किसके विषय में अपना विचार प्रकट किया है? तो इसमें कवि ने सच्ची भक्ति के विषय में अपना विचार प्रकट किया है। और आखिरी क्वेश्चन है कि इस पंक्ति के व्याख्या कीजिए यहाँ पर, यानी कि अर्थ बताना है। तो कवि का कहना है कि ईश्वर की प्राप्ति के लिए दिल सच्चा होना आवश्यक होता है, बाह्य आडंबर तो मात्र दिखावा है। इस दोहा में कवि सत्य की महत्ता बताते हुए कहते हैं कि माला पर जप करने से या माथे पर तिलक लगाने से एक भी कार्य नहीं हो पाता है। जिसके मन में खोट होता है उसके सारे कार्य बेकार हो जाते हैं। जो सच्चा व्यक्ति है उस पर ही राम भी प्रसन्न होते हैं, यानी कि खुश होते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, नर की अरुणल नीर की गति एके करी जोए, जेतो नीचे हवे चले ते तो ऊंचो होए। ये पंक्ति है और इससे भी चार सवाल है कि प्रस्तुत पंक्ति किस कविता से ली गई है, तो ये भी सतसई से संकलित बिहारी के दोहे शीर्षक कविता से ली गई है और इसके रचनाकार बिहारी ही हैं। और उसके बाद से इसमें किस व्यक्ति के विषय में कहा गया है, तो इसमें विनम्र व्यक्ति की श्रेष्ठता के विषय में कहा गया है। और आखिरी सवाल है इस पंक्ति से रिलेटेड कि इस पंक्ति की व्याख्या कीजिए, यानी कि अर्थ बताना है। तो देखिए अर्थ भी बता दिया गया है कि इस दोहे में कवि बिहारी ने मनुष्य और नल के जल की तुलना उपमा अलंकार के माध्यम से करते हुए कहते हैं कि मनुष्य और नल के जल की एक गति है। मनुष्य जितना ही विनम्र होता जाता है उतना ही वह समाज में ऊंचा स्थान प्राप्त करते जाता है। उसी प्रकार नल जितना नीचे रहता है उसके जल की स्थिति ही उतनी ही तीव्र होती जाती है। तो ये हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल कि ऊपर विस्तृत नभनील नील, नीचे वसुधा में नदी झील, जामुल तमाल इमली करील, जल से ऊपर उठता मृणाल, फुंगी पर खिलता कमल लाल लाल। ये भी एक पंक्ति लिया गया है और इससे चार सवाल पूछा गया है कि प्रस्तुत पंक्ति जो है किस कविता से ली गई है, तो ये पीपल शीर्षक कविता से ली गई है और इसके रचनाकार कौन है, तो छायावादी कवि गोपाल सिंह नेपाली हैं। और इस पंक्ति में कवि ने किस चीज़ का वर्णन किया है, तो इस पंक्ति में कवि ने प्राकृतिक सौंदर्य का बड़ा ही स्वाभाविक वर्णन किया गया है। और उसके बाद से इन पंक्तियों के भावार्थ लिखना है आप लोगों को। तो कवि कहता है कि भारत युग युग से अपनी विशेषता के कारण पूज्य रहा है। यहाँ नदी, झील, पेड़ पौधे आदि इसके श्रृंगार के साधन हैं। जलाशयों में जल क्रीड़ा करते हंस अपने खुशी प्रकट करते हैं, तो खिले हुए कमल के लाल लाल फूल लोगों के मन में आनंद का सृजन करते रहे हैं। तात्पर्य यह है कि भारत की ही भारत ही ऐसा देश है जहाँ प्रकृति ने खुले दिल से इसे सजाया और संवारा है। तो फाइनली आज के इस वीडियो में टेंथ क्लास के non hindi का total must VVI subjective question answer के साथ मैं आप लोग को कंप्लीट करा दी। Non hindi का जो बुक है किसलय हिंदी, उसमें टोटल तेईस चैप्टर है। तेईस चैप्टर का पूरा निचोड़ निकाल कर मैं ये सब्जेक्टिव क्वेश्चन तैयार की थी। अगर इन सभी सब्जेक्टिव पर आप लोग का कमांड हो गया है तो आप लोग टेंशन फ्री हो जाइए, क्योंकि एक भी क्वेश्चन आप लोग फाइनल एग्जाम में छोड़कर नहीं आएंगे, ये मैं पूरे विश्वास के साथ कह रही हूँ। ठीक है, तो हर एक क्वेश्चन का क्वेश्चन का आंसर तो हो गया पूरा must VVI subjective question complete. I hope आप लोग को समझ में आया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो कमेंट में लिखकर पूछ लीजिएगा, हो सकेगा तो अगले वीडियो में उस कंफ्यूजन को क्लियर कर दूं। और बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें, बट लाइक एक ही बार किया जाता है, लाइक एक बार कर दे और जितना ज़्यादा जितना दिल करे उतना बार आप लोग शेयर करें, कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक है, चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। अब थोड़ा देर आप लोग इंतज़ार कर लीजिए, मतलब इसके जस्ट अगले वीडियो में हम लोग टेंथ क्लास के उर्दू का भी must vvi subjective question कर लेंगे। बस आप लोग टेंशन ना लें, जुड़े रहे Gyapan Academy के इस प्लेटफॉर्म के साथ, क्योंकि आप लोग के एग्ज़ाम के पहले तक एकदम प्रिपेयर करा दिया जाएगा एग्ज़ाम देने के लिए। तो बस आप लोग टेंशन ना लें, हर एक सब्जेक्ट का जो महामैराथन चलेगा, एक एक वीडियो में जो हर एक सब्जेक्ट को कंप्लीट कराया जाएगा वो वीडियो आप लोग को मिस नहीं करना है। हर एक वीडियो आप लोग को देखना है, Gyapan Academy पर एकदम टकटकी लगा कर रखना है कि कब वीडियो अपलोड हो कि हम तुरंत देख लें। हर एक वीडियो आप लोग के एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो एक भी वीडियो आप लोग मिस नहीं कीजिएगा। आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।